ये hello everyone, this is Ritu और स्वागत है आप सभी का CTET previous year questions की सीरीज़ में। इस सीरीज़ में हम डिस्कस कर रहे हैं सोशल साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को विद एक्सप्लेनेशन। तो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर ही इस क्लास में भी कंटिन्यू करेंगे, जो कि है 6 जनवरी 2022 का। You can also follow me on social media, Facebook page, Insta ID और टेलीग्राम चैनल, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन है, हिस्ट्री का क्वेश्चन है ये, निम्नलिखित में से किस घटना ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारत में राष्ट्रवादी आंदोलन का नेतृत्व किया? Which of the following event led to the nationalist movement in India against British rule? तो कुछ ऐसे कदम उठाए गए थे ब्रिटिशर्स के द्वारा जिसके बाद जो इंडियंस थे उनके अंदर आक्रोश पैदा हो गया, विद्रोह की भावना पैदा हो गई। तो वो हमसे पूछे गए हैं, वो घटनाएं कौन कौन सी थी। यहाँ पर अगर बात करें सही ऑप्शन की तो ये हो जाएगा option number one, A B and C. तो यहाँ पर अगर बात करें, पहला पहला है शस्त्र अधिनियम पारित करना और भारतीयों को हथियार रखने से रोकना, यानी कि ये जो एक्ट था आर्म्स एक्ट के नाम से ये जाना जाता है और ये जो एक्ट है ये पारित हुआ था 1878 में। तो इसमें क्या था कि भारतीयों को हथियार रखने से मना किया गया था इस एक्ट के थ्रू। दूसरा है सरकार की आलोचना करने वालों को चुप कराने के लिए वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट बनाना। ये जो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट था इसके थ्रू ये कहा गया था कि सरकार की आलोचना जो करेगा वो जो प्रेस है वो बंद कर दी जाएगी। तो इस तरह से तो और जो भी जो भी खबर जो छापी जाएगी वो सरकार की निगरानी में होनी चाहिए। तो ये इस एक्ट में कहा गया था। सी की बात करें तो इल्बर्ट बिल को वापस लेना, जो भारतीयों द्वारा ब्रिटिश और यूरोपीय व्यक्ति यूरोपीय जो व्यक्ति थे उनके परीक्षण के लिए प्रदान किया गया था। इल्बर्ट बिल जो था उसमें कहा गया था कि जो ब्रिटिश जो हैं जिन पर मुकदमा चल रहा है, यानी कि जैसे कोई उन्होंने अपराध किया है, उन पर कोई मुकदमा चल रहा है, तो उस पर जो है भारतीय भी फैसला सुना सकेंगे, इल्बर्ट बिल में ऐसा कहा गया था। लेकिन इस बिल को वापस ले लिया गया क्योंकि ब्रिटिशर्स नहीं चाहते थे कि उनके जो फैसले हैं वो भारतीय जज सुनाएं, भारतीयों को वो कम आंकते थे। तो अब जब तीनों ये घटनाएं हुई तो भारतीयों को क्या लगा कि उनको एक भेदभाव की भावना लगी कि हमारे साथ जो है ज़्यादती हो रही है इस तरह से। तो अब ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारतीय हुए, जिन्होंने जिसके बाद जो है नेशनल मूवमेंट जो है वो स्टार्ट हुए। और डी की बात करें तो देखो ये तो था बाल विवाह निरोध अधिनियम 1929 पारित हुआ था। ये ये तो चाइल्ड मैरिज मैरिज के अगेंस्ट हुआ था कि जो बच्चों की मैरिज कर दी जाती थी कम उम्र में, तो ये तो भारतीयों के लिए भी सही था, तो इसका तो विरोध नहीं, कुछ लोगों ने किया भी था, लेकिन ये अच्छी चीज़ थी, तो इसीलिए ये कारण नहीं रहा। और इस एक्ट के थ्रू मैं बता दूं, इस एक्ट के थ्रू जो मैरिज की एज रखी गई थी मिनिमम लड़कियों के लिए 14 साल और लड़कों के लिए 18 साल रखी गई थी, क्योंकि उस टाइम पर बहुत ही कम उम्र में चार चार पाँच पाँच साल या फिर पैदा होते भी शादियाँ तय कर दी जाती थी या हो जाती थी, तो इसीलिए ये मिनिमम एज रखी गई।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1905 में बंगाल के विभाजन के लिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्पों का चयन करें। देखो बंगाल का जो विभाजन हुआ था, पार्टीशन ऑफ बंगाल, ये 1905 में हुआ था और इससे रिलेटेड यहाँ पर स्टेटमेंट्स आपको देखनी है कौन सी यहाँ पर सही होगी। यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा second, only B is true. B क्या है, अंग्रेज बंगाली राजनेताओं के प्रभाव को कम करना और लोगों का विभाजित करना चाहते थे। ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि उनको लगता था कि अगर इसी तरह से लोग एक रहे तो हमारा यहाँ पर शासन करना जो है मुश्किल हो जाएगा, तो इसीलिए फूट डालो की राजनीति उन्होंने खेली। अब देखो ए और सी क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दिया है कि बंगाल विभाजित था क्योंकि बंगाली लोग बिहार और उड़ीसा के कुछ हिस्सों से अलग होना चाहते थे, अलग नहीं होना चाहते थे लोग, बल्कि वो एक ही जगह रहना चाहते थे। लेकिन इन्होंने, अंग्रेज़ों ने क्या कर दिया, बांट दिया लोगों को। लोगों को बांटना चाहते थे ये, ऐसा चाहते थे कि अगर हम इनको अलग कर देंगे तो इनमें क्या हो जाएगा, एक तरह से तनाव पैदा हो जाएगा या फिर विद्रोह एक दूसरे के लिए हो जाएगा। और ये भारतीय के हित में प्रशासनिक सुविधा के लिए था, तो ऐसा नहीं था, ये तो उन्होंने बताया था, ब्रिटिशर्स ने भारतीयों को ऐसा कहा था कि ये प्रशासनिक सुविधा के लिए हम कर रहे हैं क्योंकि ये बंगाल का जो हिस्सा है काफ़ी बड़ा है, इसलिए प्रशासन करना बड़ा मुश्किल हो रहा है, तो ऐसा एक्सक्यूज़ उन्होंने दिया था। लेकिन सच्चाई ये नहीं थी, सच्चाई थी ये बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधायिकाओं और सरकारी नौकरियों में सीटों के आरक्षण की सिफारिश मूल रूप से निम्नलिखित के लिए थी। तो ये जो विधा विधायिकाओं में जो राज्य की जो होती है गवर्नमेंट और जो गवर्नमेंट जॉब्स होती हैं उसमें जो ये सीटों का आरक्षण मिलता है कि भाई इतने परसेंट सीट जो है एससी को मिलेंगी, इतने परसेंट सीट एसटी को मिलेंगी, ओबीसी कैटेगरी को मिलेंगी, तो ये किस लिए थी यहाँ पर हमसे पूछा है, सही ऑप्शन को हमें चुनना है यहाँ पर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। देखो आप जो है यहाँ पर सेकंड ऑप्शन से भी कंफ्यूज हो सकते हैं, वैसे तो सेकंड ऑप्शन भी इसमें होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर जो अप्रोप्राइट जो आंसर है वो है फोर्थ ऑप्शन। अब क्योंकि official answer key में भी ये दिया गया है तो official answer key के हिसाब से ही इसका आंसर करेंगे। तो क्योंकि यहाँ पर देखो असमानता को समाप्त करने की बात हो रही है, अब क्योंकि ये भी तो एक तरह से असमानता खत्म करने के लिए दिया गया था ना आरक्षण, और यहाँ पर जो दिया है ये दिया है कि ऐतिहासिक उत्पीड़न और अभिजात्य वर्ग, अभिजात्य वर्ग होते हैं जो ऊंचे कुल के लोग कहे जाते थे, जैसे कि जमींदार वगैरह, जिनका दबदबा होता था समाज में, वो उस वर्ग के को जो है मानवीय दशाओं में अमानवीय दशाओं में सेवाएं उपलब्ध कराए जाने के लिए क्षतिपूर्ति हेतु, मतलब जो निम्न वर्ग समझा जाता था उसकी क्षतिपूर्ति के लिए ये आरक्षण दिया गया कि भाई जो तुम्हारा लॉस हुआ है उसकी पूर्ति हम कुछ इस तरह से करेंगे, आपको आरक्षण देंगे इस तरह से गवर्नमेंट जॉब्स में और लेजिस्लेचर में। यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पठारों के लिए इन कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन करें। देखो पठारों से रिलेटेड जो हैं चीज़ें आपको ज्योग्राफी में मिलेंगी। एक टॉपिक है आपका प्लेट्यू ही, तो प्लेट्यू जो टॉपिक है उसमें आपको सारी डिटेल्स इसकी पठार की मिल जाएगी। तो यहाँ पर अगर बात करें सही ऑप्शन की तो ये हो जाएगा फोर, ए बी और डी करेक्ट है यहाँ पर। ए की बात करें तो ये है पठार खनिज भंडार में समृद्ध हैं, बिल्कुल बात सही है। यहाँ पर मिनरल्स जो है काफ़ी पाए जाते हैं पठारों में, वहाँ पर अब खुदाई की जाती है और वहाँ से मिनरल्स जो हैं अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग निकाले जाते हैं। दूसरा है लावा पठार काली मिट्टी में समृद्ध है जो उपजाऊ है। तो लावा प्लेट्यू है एक जो कि काली मिट्टी बहुत ज़्यादा वहाँ पर पाई जाती है और उपजाऊ भी है ये क्षेत्र। सी इसलिए नहीं है क्योंकि पठार मानव निवास के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र है, ये गलत है। अब निवास के लिए उपयोगी इसलिए नहीं है, देखो भाई वहाँ पर खनिज भंडार मिलते हैं, मिनरल्स वगैरह मिलते हैं, तो उनकी खुदाई वगैरह होती रहती है, तो अगर वहाँ पर बसेरा हो जाएगा तो फिर मिनरल्स वगैरह कैसे निकालेंगे, और निकालेंगे तो फिर लोगों को वहाँ से हटाना पड़ेगा, तो इसीलिए मानव निवास के लिए ये उपयोगी नहीं है। मानव निवास के लिए जो उपयोगी है वो प्लेन्स हैं, मैदानी क्षेत्र जो हैं वो ज़्यादा उपयोगी हैं। डी है पठारों में कई झरने हो सकते हैं, हो सकते हैं ऐसी पॉसिबिलिटी दी गई है, तो बिल्कुल बात सही है, झरने हो सकते हैं पठारों में, तो ए बी और डी यहाँ पर होंगे बिल्कुल करेक्ट। देखो यहाँ पर थोड़ी सी डिटेल्स आप देख लीजिए पठारों के बारे में जो आपके एनसीईआरटी की बुक में दी हुई है। पठार जो है एक उठी हुई सपाट भूमि है, यह आसपास के क्षेत्र के ऊपर खड़ी एक सपाट मेज की तरह है। जैसे मेज होती है ना, बिल्कुल फ्लैट फ्लैट होती है कुछ इस तरह से। अब आप देखो जो पर्वत होते हैं, पर्वत कुछ इस तरह के होते हैं, पर्वत ऊपर जाकर थोड़े से चोटी सी बन जाती है पर्वतों की, लेकिन ये होते हैं इस तरह से फ्लैट। आप चाहें तो वहाँ पर घर बना सकते हैं, लेकिन ये उपयुक्त नहीं होती है जगह पठारों की। तो मतलब वैसे इस तरह से भी होता है, और कहीं टूटा फूटा भी आपको मिल जाएगा पठार, ये वैसे इस तरह का होता है, लेकिन बीच में से टूटा फूटा भी मिल जाएगा। और ऊंचाई जो है सौ मीटर से हज़ारों मीटर तक इसकी हो सकती है, मतलब हज़ारों मीटर तक पहुंच जाता है ये ऊंचाई में। और आयु जो है, एज के मतलब नए भी हो सकते हैं, पुराने भी हो सकते हैं, जो कि अभी भी बने हैं वो भी हो सकते हैं, और बहुत बहुत साल पुराने भी हो सकते हैं। एग्जाम्पल्स की बात करें तो एग्जाम्पल्स कई सारे यहाँ पर दिए हैं, जैसे कि भारत में तो दक्कन का पठार आपको मिलेगा, डेक्कन प्लेटू, और केन्या, तंजानिया और युगांडा में पूर्वी अफ्रीका अफ्रीकी पठार मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया में पश्चिमी पठार है और तिब्बती पठार है। तिब्बती पठार की जो ऊंचाई है वो दी है चार हज़ार से छः हज़ार मीटर। और चीज़ें देख लेते हैं इसके बारे में। देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये मैंने कहा था ना मिनरल्स, तो ये यहाँ पर ऐसे ही है कुछ सपाट भूमि ऊपर देख रहे हैं आप, और यहाँ पर जो है मिनरल्स की खुदाई हो रही है इसलिए ऐसा आपको दिख रहा है यहाँ पर देखो।
तो पठार का लाभ क्या है, लाभ पूछे जाते हैं, एडवांटेज क्या है प्लेट्यू के। तो खनिज भंडार में जो है समृद्ध है ये, जो कि हमारे स्टेटमेंट में दिया हुआ था। और उदाहरण अगर बात करें तो किस तरह से खनिज भंडार हैं, तो अफ्रीकी पठार जो है वो सोने और हीरे के खनन के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि वहाँ पर सोना हीरा मिलता है, खनन होता है, मतलब जो खुदाई करके निकालते हैं उसको, तो सोना और हीरा वहाँ पर मिलता है, इसलिए वहाँ पर क्या है, खुदाई उसकी होती रहती है। छोटा नागपुर के पठार में आपको मिलेगा लोहा, कोयला और मैग्नीज, इनका विशाल भंडार मिलेगा आपको छोटा नागपुर के पठार में। हो सकता है आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए, तो याद रखेंगे। और क्या लाभ है इसके पठार में, कई झरने भी हो सकते हैं, तो हमारे भारत में भी कई झरने मिलते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट में दिया था। उदाहरण की बात करें तो भारत में आपको मिलेगा हुंडरू जलप्रपात, छोटा नागपुर पठार में पड़ता है। छोटा नागपुर पठार जो है वो आपको उड़ीसा के पास मिलेगा, और जोग जलप्रपात जो है कर्नाटक में पड़ता है। लावा पठार की बात करें तो काली मिट्टी में समृद्ध है ये, जो कि स्टेटमेंट में दिया था, और ये उपजाऊ है और खेती के लिए अच्छा माना जाता है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें अजर्शन दिया है और रीज़न दिया है इसका। तो अजर्शन है कि सभी देशों ने तय किया कि मेरिडियन की गिनती एक संदर्भ रेखा से शुरू होनी चाहिए। कारण इसका दिया है कि सभी देशांतर रेखाएं समान लंबाई की होती हैं। यहाँ पर सही ऑप्शन देख लेते हैं क्या रहेगा। ऑप्शन सही है fourth, both A and R are true and R explains A. देखो यहाँ पर बात करें तो पहले जो है ये जो काल्पनिक रेखा पृथ्वी पर खिंची हुई है ये काल्पनिक है, ये देशांतर लाइनें जो हैं ये आप देखते हैं ना कुछ इस तरह से खिंची हुई हैं, इस तरह से। तो ये जो देशांतर रेखाएं हैं ये समान लंबाई की होती हैं, ये समान लंबाई की होती हैं। तो सभी देशों ने क्या तय किया कि मेरिडियन की जो गिनती है एक संदर्भ रेखा से शुरू होनी चाहिए, यानी कि जो समय की समय समय रेखा जो है ना हमारी समय रेखा, वो एक निश्चित रेखा हम उसको मान लेते हैं। जैसे कि प्राइम मेरिडियन है वो लंदन के ग्रीनविच से होकर के जो गुजरती है वह लाइन मान ली है सभी देशों ने, तो वहाँ से वहाँ पर जो टाइम होगा उसके अकॉर्डिंग ही पूर्व में टाइम डिसाइड होगा और पश्चिम में भी उसके अकॉर्डिंग ही टाइम डिसाइड होगा। तो इस तरह से क्या होगा, कहीं भी आप चले जाओ कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा टाइम का। तो ये यहाँ पर दोनों ही जो हैं हमारे सही हैं, अजर्शन और रीज़न, और जो एक्सप्लेनेशन है वो भी बिल्कुल सही है यहाँ पर। तो इसीलिए ग्रीनविच वाली जो लाइन है उसको प्राइम मेरिडियन मान लिया गया, और ये जो ग्रीनविच वाली जो लाइन है ये पृथ्वी को दो भागों में बांटती है, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर जो है पेयर्स दिए हुए हैं और आपको सही पेयर पहचानना है, कौन सा सही मैच है। यहाँ पर सही ऑप्शन की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन सही, ए एंड सी ओनली। तो यहाँ पर बात करें ग्रीष्म संक्रांति की, यानी कि समर सोलस्टिस की, तो ये जो है ये हमारा होता है 21 जून में, 21 जून में पड़ता है ये। और विंटर सोल्स्टिस की बात करें तो ये है, ये 22 नवंबर को नहीं बल्कि 22 दिसंबर को पड़ता है, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। और इक्विनॉक्स जो है यानी विषुव की जो स्थिति होती है वो 21 मार्च को होती है, तो ए और सी जो है वो सही है और बी यहाँ पर गलत हो जाएगा। इसको एक बार मैं डिटेल में भी दिखा देती हूँ। तो ये जो भी दिखाया गया था हमारा समर सोल्स्टिस, ये जो है यहाँ पर है, इसको हम इंग्लिश में सॉरी हिंदी में कहें तो उत्तर अयनांत इसको बोलते हैं। यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध में तो रहती है ग्रीष्म ऋतु, यानी उत्तर की तरफ जो जो हमारा एरिया पड़ता है इक्कीस जून को आप जानते होंगे काफ़ी तेज़ जो है यहाँ पर गर्मी पड़ती है, तो उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु का मौसम रहता है, गर्मी का मौसम रहता है। लेकिन जो दक्षिणी गोलार्ध है, दक्षिणी गोलार्ध में शीत ऋतु रहती है, क्योंकि सूरज जो है सीधा पड़ता है उत्तरी गोलार्ध की तरफ, तो इसीलिए। और यहाँ पर बात करें दक्षिण अयनांत जो कि हमारा दिया हुआ था उसमें पीछे विंटर विंटर सोल्स्टिस, तो ये जो है ये पड़ता है 22 दिसंबर को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हो सकता है बाकी सिचुएशन के बारे में पूछ लिया जाए। अब देखो जो 21 मार्च को जो सिचुएशन रहती है, सूर्य की किरणें जो हैं इक्वल पड़ती हैं पृथ्वी पर, तो दिन और रात बिल्कुल इक्वल होते हैं, उस स्थिति को हम कहते हैं विषुव, इक्विनॉक्स। तो ये एक तो 21 मार्च को पड़ता है और एक पड़ता है ये आपका 29 सितंबर को, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब ग्रीनविच में दोपहर 12 बजे होंगे तो ग्रीनविच के 25 डिग्री पश्चिम में कितने बजे होंगे? तो ये देखो मैंने आपको कैलकुलेशन ज्योग्राफी में सिखाई हुई है डिटेल में, और हम यहाँ पर एक कैलकुलेशन कैसे करेंगे मैंने आपको बताया हुआ है कि एक डिग्री में चार मिनट आ, मतलब मतलब चार मिनट में सॉरी एक डिग्री पृथ्वी घूमती है, तो एक डिग्री इक्वल टू चार मिनट हम मानते हैं। अगर हमें टाइम निकालना हो तो हम टाइम के हिसाब से क्या करेंगे, डिग्री के हिसाब से हम उसे काउंट कर लेंगे। देखो मैं बताती हूँ कैसे करना है ये सॉल्व। तो यहाँ पर ग्रीनविच हम लाइन मान लेते हैं या बीच में, और हमसे किधर का टाइम पूछा है, हमसे पूछा है पश्चिम का टाइम, पश्चिम का टाइम हमसे पूछा है। अब देखो हमें ये पता है कि ग्रीनविच के पूर्व पूरब की तरफ जाएंगे तो टाइम जो है आगे चलेगा, और ग्रीनविच के इधर जाएंगे पश्चिम में तो टाइम पीछे जाएगा। यानी बारह बजे अगर दोपहर के हैं तो इधर कितने बजेंगे, इधर सुबह के बजेंगे, जितने भी बजेंगे। अब कैलकुलेशन कैसे करनी है, जो पच्चीस डिग्री दिया है मैंने आपको बताया था एक डिग्री इज इक्वल टू चार मिनट, तो पच्चीस डिग्री इज इक्वल टू अगर हम आ, मतलब पच्चीस डिग्री को मल्टीप्लाई करेंगे चार से तो कितना आ जाएगा, तो आ जाएगा हमारा हंड्रेड मिनट, सौ मिनट हो जाएंगे जब हम पच्चीस डिग्री को चार से मल्टीप्लाई करेंगे। अब ये जो हंड्रेड है हमारे मिनट्स हैं, इसको हम चेंज कर लेंगे आवर्स में। आवर्स में अगर हम इसको चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा वन आवर फोर्टी मिनट्स, एक घंटा चालीस मिनट ये हो जाएगा।
अब हमें क्या करना है, एक घंटा चालीस मिनट को माइनस कर देना है दोपहर के बारह बजे में से। दोपहर के बारह बजे में से एक घंटा कम कर दो तो ग्यारह बजेंगे, और अगर हम चालीस मिनट कम कर देते तो कितने बजेंगे, दस बजकर के बीस मिनट हो जाएंगे। टेन ट्वेंटी ए एम टाइम हो जाएगा हमारा। इसको हम हिंदी में पूर्वाह्न कहते हैं, दोपहर से पहले का समय। दोपहर के बाद का समय हम हिंदी में कहते हैं अपराह्न। तो यहाँ पर जो टाइम होगा एग्जैक्ट वो हो जाएगा दस बजकर के बीस मिनट सुबह के। तो इधर का टाइम अगर पूछा जाता हमसे बीस डिग्री में ही, सॉरी पच्चीस डिग्री में ही, तो इधर हम क्या करते, ये वाला टाइम हम इसमें ऐड कर देते, बारह बजे में ऐड कर देते एक बजकर के चालीस मिनट, तो एग्जैक्ट हमारा एक बजकर के चालीस मिनट आ जाता आंसर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ पर वन के प्रकार से हमें क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर दो विशेषताएं दी हुई हैं वनों की और उसके आधार पर आपको पहचानना है कौन से वनों की बात हो रही है। सही ऑप्शन देख लेते हैं। ये हो जाएगा option number three, tropical evergreen forest. ये बात हो रही है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की। तो क्या बात हो रही है कि ये घने जंगल भूमध्य रेखा के पास किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, घने होते हैं जंगल ये, बिल्कुल धूप तक नहीं पहुंच पाती है इनके जड़ों तक। तो भूमध्य रेखा कहाँ है, ये अगर आप पृथ्वी को देखें तो बीच में बिल्कुल भूमध्य रेखा पड़ती है और इसके आसपास का जो क्षेत्र है, जो ऊपर है कर्क रेखा और नीचे है मकर रेखा, इसके बीच का जो एरिया है ये इस पूरे क्षेत्र में ये मिलते हैं उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। इसका रीज़न है कि इन क्षेत्रों में बा-, भारी बारिश होती है और इनमें कोई विशेष शुष्क मौसम नहीं होता है। तो बारिश जो है साल भर कभी भी पड़ती रहती है, तो इसीलिए यहाँ पर सदाबहार वन पाया जाता है क्योंकि पानी पर्याप्त मिलता है इनको। तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप इसकी और डिटेल्स देख सकते हैं, कुछ और पूछा जा सकता है इनसे। उष्णकटिबंधीय ये जो है वर्षा वन भी कहलाते हैं और सदाबहार वन भी, दोनों ही इनको ही कहा जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना अगर वर्षा वन पूछ ले तो। ये उस क्षेत्र में होता है जहाँ भारी वर्षा होती है और ये इतने घने होते हैं कि सूरज की रोशनी ज़मीन तक नहीं पहुँच पाती। पेड़ की जो प्रजातियां हैं साल के अलग अलग समय पर अपने पत्ते गिराती हैं, मतलब कि अलग अलग टाइम पे जब ये पेड़ अपने पत्ते गिराते हैं तो ये कभी भी आ, मतलब बिना पत्तों के नहीं रहते। जैसे पतझड़ के पत, पेड़ जो हैं वो हो जाते हैं बिल्कुल खाली, ऐसे नहीं होते ये, तो इसीलिए हमेशा हरे भरे बने रहते हैं, इसलिए सदाबहार कहा जाता है इनको। इन जंगलों में जो महत्वपूर्ण पेड़ मिलते हैं वो है महोगनी, आबनूस और शीशम। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में ये मिलते हैं। उत्तर पूर्वी राज्यों के हिस्सों में मिलते हैं, जो आपके नॉर्थ ईस्ट एरिया है ना, आसाम वगैरह इस तरह के जो राज्य हैं इनमें मिलते हैं। और पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढलान की एक संकरी पट्टी पर जो है इन जल पट्टी जो है इन जंगलों का घर है। पश्चिमी घाट जो है, जैसे ये जो हमारा मैप, वो इंडिया का मैप अगर देखें तो यहाँ पर जो पश्चिमी घाट है यहाँ पर ये मिलते हैं।
तो आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है सहारा मरुस्थल से रिलेटेड, और सहारा मरुस्थल के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दी हैं, इसको आपको बताना है सही कौन सी है। सही की बात करें तो हो जाएगा option number second, B and C are correct and A is incorrect. A जो इनकरेक्ट है ये इसलिए है क्योंकि क्षेत्रफल जो है वो गलत दिया है, इसका जो फिगर है कुछ और है, अभी हम देखेंगे। दूसरा है ट्यूनीशिया का एक बड़ा हिस्सा सहारा रेगिस्तान से आच्छादित है यानी कवर है, और सहारा रेगिस्तान में ऊंचे पहाड़ और चट्टानी सतह भी शामिल हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है। अब देख लेते हैं इन स्टेटमेंट से रिलेटेड पॉइंट्स को भी। देखो सहारा डेजर्ट की बात करें तो ये पूरे इस एरिया में है जो मैंने ये यहाँ पर शेडो से दिखाया गया है। तो एक तो स्टेटमेंट हमारी ये हो गई कि ट्यूनीशिया का जो बड़ा हिस्सा है वो इससे कवर है, तो ये ट्यूनीशिया है यहाँ पर, और आप देख रहे होंगे जो बड़ा हिस्सा है वो इसका कवर है, थोड़ा सा हिस्सा जो है इससे बाहर है, एक स्टेटमेंट हो गई। और बाकी जो है इसका क्षेत्रफल की बात करें तो ये है 8.54, जबकि वहाँ पर दिया था 10 पॉइंट समथिंग। तो ये विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, it is the world largest desert. और सहारा मरुस्थल 11 देशों को छूता है। यहाँ पर आप कंट्रीज़ काउंट भी कर सकते हैं, ये सभी जो कंट्रीज़ हैं 11 कंट्रीज़ हैं, सूडान, चाड, नाइजर और मॉरिटेनिया, अल्जीरिया, लीबिया, इजिप्ट, इन सबको ये कवर करता है। और अगर बात करें, देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके नाम भी दिए हैं, ध्यान रखेंगे, हो सकता है पूछ लिया जाए। जैसे ट्यूनीशिया के बारे में पूछ लिया ना, वैसे ही और कंट्रीज़ के बारे में पूछ सकते हैं, तो नाम ध्यान रखेंगे। सहारा मरुस्थल की जलवायु की बात करें तो चिलचिलाती गर्मी और बिल्कुल शुष्क है, मतलब गर्मी पड़ती रहती है यहाँ पर बहुत ज़्यादा। तो आप देखेंगे साउथ अफ्रीका के लोगों को आपने देखा होगा, बिल्कुल उनके चमड़ी का रंग सांवला होता है, वो रीज़न यही है, बहुत गर्मी पड़ती है वहाँ पर। और आकाश बादल रहित और साफ रहता है, दिन अविश्वसनीय रूप से गर्म है और दिन के दौरान तापमान जो है 50 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकता है। रातें शून्य डिग्री के करीब तापमान के साथ अत्यंत ठंडी होती हैं। देखो रेगिस्तान के बारे में हमने पढ़ा था पीछे किसी क्लास में कि रेगिस्तान वाले इलाके में दिन तो बहुत गर्म रहते हैं क्योंकि रेत जो है ना वो बहुत जल्दी गर्म होता है सूर्य की गर्मी से, लेकिन रात रातें वहीं पर उतनी ही ठंडी हो जाती हैं क्योंकि रेत जो है बहुत जल्दी क्या है ठंडा भी हो जाता है। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे इन पॉइंट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्षावन की वनस्पति को सबसे निचली से सबसे ऊंची परत तक व्यवस्थित करें। देखो वर्षावन जो होते हैं ना उनमें अलग अलग तरह के जो है वनस्पति मिलती है, कैटेगरीज है क्या ही उसकी। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, निचली से ऊंची परत तक लगाना है, मतलब निचले स्तर पर कौन सी मिलती है ग्राउंड लेवल पर, और उसके बाद ऊपर जाने तक कौन सी मिलती है। सही ऑप्शन हो जाएगा option number second, A E D C B, A ग्राउंड लेयर, इसको देखो आप वैसे याद रख लो, भूमि परत यानी कि भूमि से जो लगी परत होगी वो हो जाएगी भूमि परत, जो घास फूस होती है उसको कह सकते हैं ग्राउंड लेयर। उसके बाद आता है आपका क्या, झाड़ियों की परत, श्रब लेयर। श्रब होती हैं झाड़ियाँ, आपने देखे होंगे छोटा साइज़ रहता है उनका, तो छोटा साइज़ रहता है इनका, तो सेकंड नंबर पर श्रब लेयर्स मिलती हैं। इसके बाद आता है यंग ट्री, युवा पेड़ जो होते हैं ये इनसे थोड़े बड़े मिलेंगे आपको। इसके बाद आता है कैनोपी, कैनोपी और उसके बाद आता है इमरजेंट लेयर। जो सबसे ऊंचा जो पे, जो पे, वनस्पति होती है सबसे ऊंचे साइज़ की, उसको कहते हैं इमरजेंट लेयर। तो यहाँ पर आपको मैं ये पांचों दिखा देती हूँ, कुछ इस तरह से मिलेगा आपको ये। यहाँ पर जो सबसे नीचे देखो ग्राउंड में आपको घास फूस मिलेगी, वही थी हमारी सबसे नीचे वाली ग्राउंड लेयर। उसके बाद झाड़ियाँ और उसके बाद बाकी की कैटेगरीज आप देख देख सकते हैं, यंग ट्री और कैनोपी और इमरजेंट। तो इस तरह से कैटेगरी जो है हम इनकी बांट सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की क्लास। कैसी लगी आपको क्लास कमेंट करके ज़रूर बताएं। If you have any query then please ask me in comment section. तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर कर दें सभी अपने ग्रुप्स में और सब्सक्राइब कर लें चैनल को, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। CTET का आपने फॉर्म भी फिल कर दिया होगा और तैयारी अब आपने शुरू कर दी होगी, तो अच्छे से तैयारी करें और रेगुलर क्लासेस देखें। और कोई कमी रह जाती है तो उसको टाइम रहते पूरा कर लें, ताकि आपको लास्ट मोमेंट पे कोई प्रॉब्लम ना आए। कोई टिप्स चाहते हैं तो कमेंट में मुझे लिखें, कोई आ, किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो वो, वो भी बताएं, तो उसी में मैं आपको प्रोवाइड कराती करा दूंगी। आपको सोशल साइंस में कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है तो मुझे बता सकते हैं, उस पर मैं आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए stay connected and keep watching, study more knowledge. Thanks for watching.